शिक्षक बच्चों को सदाचार सिखाते हैं, वही शिक्षक चोरी करते हुए पकड़े गए हैं। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. अक्सर स्कूल में शिक्षक बच्चों को यही सिखाते हैं कि बच्चे चोरी करना बुरी बात है, चोरी नहीं करना चाहिए और अगर कोई चोरी करता है तो आप उसे भी उस चीज के लिए मना कीजिए। लेकिन क्या हो जब शिक्षक ही चोर बन जाए। मामला दरअसल बिहार के जहानाबाद जिले का है, जहां प्रिंसिपल बच्चों के किताब चोरी करके बेचते हुए पकड़े गए हैं। में सरकारी किताब को कबाड़ी के हाथों बेचते रतनी प्रखंड राजकीय उत्कृष्ट मध्य विद्यालय जहांगीर के प्रधानाध्यापक को लोगों ने रंगे हाथ पकड़ लिया। प्रधानाध्यापक शिक्षक दिवस के अवसर पर बच्चों के पढ़ने के लिए लाए गए किताबों को बेच रहे थे। इसकी भनक ग्रामीण को लगी तो कुछ ग्रामीण लोग विद्यालय पहुंच गए और जमकर हंगामा करने लगे। हंगामा देखकर विद्यालय के प्रिंसिपल विद्यालय से फरार हो गए। तभी इस बात की सूचना ग्रामीण द्वारा प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी को दी गई। शिक्षा पदाधिकारी मौके पर पहुंचकर मामले की जांच की। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि दोषियों के खिलाफ हम एक्शन जरूर लेंगे। राज्य सरकार द्वारा सरकारी विद्यालय पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को मुफ्त में किताब उपलब्ध कराई जाती है, जिसे बच्चे पढ़ सके, लेकिन इस विद्यालय के प्रिंसिपल में बच्चों को किताब नहीं देकर विद्यालय में रखे रहे किताबों को मंगलवार को चुपचाप से किताब बेचकर पैसा कमाना चाहते थे, लेकिन ग्रामीणों की सूझबूझ के कारण प्रिंसिपल की कारनामों का पर्दाफाश हो गया। जहां एक तरफ सरकारी स्कूल में बच्चों को मुफ्त में किताब दी जाती है ताकि वो पढ़ाई करें और आगे बढ़ें, तो वहीं दूसरी तरफ जहानाबाद जिले के एक स्कूल की जो खबर निकलकर सामने आ रही है वो कहीं ना कहीं सबको चौंका दे रही है। जहां एक तरफ ये किताब बच्चों को नहीं देकर ये किताब कबाड़ी वालों को दी जा रही है और इस किताब को बेचकर प्रिंसिपल पैसा लेने की कोशिश कर रहे हैं। जब इस बात की जानकारी वहां पर ग्रामीण लोगों को हुई तो ग्रामीण लोग स्कूल में पहुंचकर लगातार हंगामा करने लगे। तब इस बात की जानकारी जब प्रिंसिपल तक पहुंची तो प्रिंसिपल तो स्कूल से फरार हो गए, लेकिन जिला के शिक्षा पदाधिकारी तक इस बात को पहुंचाया गया। जिला पदाधिकारी ने कहा है इस पर वो कड़े एक्शन भी लेंगे। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें News4Nation.